भाजपा की एक और सूची, त्याउंधर से सिधार्थ तिवारी हो सकते हैं भाजपा के पत्याशी नमस्कार मैं हूँ अंजिना दा खबरदार नियू से तुशली शुरुवात करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर से विधानसबा चुनाप के लिए कॉंग्रीस एवं भाजपा ने रीवा एवं माउगन जुरे की आठ विधानसबा सीटों के लिए चार चार परत्याशियों की घोस ना करती है ऐसे इस्तिधी में कॉंग्रीस पार्टी द्वारा जारी की गई सूची में त्योंथर विधानसबा शुरेतर से पंडित श्री निवास तेवारी के पोते सिधार्ट तेवारी प्रवल उमीदबार माने जा रहे हैं उनका नाम नहीं आने से पार्टी कारे करता हूँ एवं उनकी समर्थकों में आकरोज देखा गया हलांकि उनका नाम सूची में ना होने के बाद ये कयास भी लगाए जा रहे थे कि वह भाश्पा में शामिल हो सकती है विश्वा सूत्रू सिमली जौनकारी इनमें बताया गया है कि भारती जंता पार्टी त्योंथर विधान सबा शेते से सिधार्ट तेवारी को चुना मैदान में उतार सकती है लगभग फाइनल है गुर्ड विधान सभा बताया गया है कि त्यौन्थर मंगवा से जिला पंचया तुपाद्यक्षर प्रणव गुर्ण एवं सेमरिया की जिन चार सीटों से प्रताप सिंग को पार्टी मैदान में उतारने के लिए भाश्पा के सीर्स निताओं का मन बना चुकी है मनगवा चल रहा था उसमें लगभग अंतिम विधान सभा से विधायक पंचु लाल मुहर लग गई है बताया गया है कि प्रजापती की भी टिकेट कर सकती है सेमरिय विधान सभा से जहां वर्तमान उनकी स्थान पर नरेंदर प्रजापती को विधायक केपी त्रेपार्टी का टिकेट प्रत्याशी बना जा सकता है विंद की कई सीटों पर पड़ेगा असर कॉंग्रेस पार्टी के दिग्ज नीता स्वर्गिय स्री निवास्तिवारी की विरासत को आगे बढ़ाने वाले उनके पोत्र सिधार्ट तिवारी को पार्टी ने टिकेट ना देकर बड़ा जोगिम उठाया है माना जा रहा है कि विंदे छेत्र में स्री निवास्तिवारी के आज भी समर्थक जादा है जो इस बास से आहत हैं कि उनके पौत्र को टिकेट से वंचित कर दिया गया यहां गौर करनी वाली बात यहा है कि एक दौर था जब पंडे स्टी निवास्तेवारी अमहिया में बैठक कर विंद छित्र के लिए कॉंग्रेस पार्टी से टिक्टो का बटवारा करते थे परंतु उनके ना रहने के बाद उनके ही घराने को टिकेट से वन्चित कर दिया ग नहीं शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें